जी हाँ नमस्कार दोस्तों अभी अभी हरियाणा में डिप्टी सीएम ने हरियाणा में बुढ़ापा पेंशन न काटने को लेकर सबसे बड़ा ऐलान किया है और सभी बुढ़ापा पेंशन वाले लोगों को सबसे बड़ी खुशखबरी नए साल पर तोहफा भी दिया है। तो यहाँ बता दें आप सभी को, किसी भी पात्र बुज़ुर्गों की अब पेंशन में कटौती नहीं की जाएगी। सबसे बड़ा तोहफा मिला है नए साल का। आगे बता दें आप सभी को, बने रहिए इसी वीडियो पर। हरियाणा के उप मुख्यमंत्री दुष्यंत चौटाला ने यह भी कहा है कि भाजपा व जजपा दोनों पार्टियाँ अपना गठबंधन धर्म को अच्छे से निभा रही हैं। वहीं आने वाले तीन साल में भी एक साजिश सोच के साथ जनहित के कार्य भी किए जाएँगे। उन्होंने ये भी कहा कि किसी भी पात्र बुज़ुर्ग की अब पेंशन नहीं काटी जाएगी। चौटाला ने सबसे बड़ा ऐलान तो ये कर दिया है कि प्रदेश सरकार ने कोरोना महामारी और किसान आंदोलन के दौरान भी जनता की भलाई के लिए निरंतर कार्य भी करती रही है। और वहीं उप मुख्यमंत्री ने यह भी कहा कि देवीलाल सदन में कार्यकर्ताओं से रूबरू भी हुए थे और वहीं इस दौरान उन्होंने कहा कि सभी लोगों की समस्याएँ सुनी और मौके पर मौजूद अधिकारियों को ज़रूरी निर्देश भी दे दिए हैं। उन्होंने कहा कि प्रदेश की गठबंधन सरकार निरंतर जन कल्याणकारी नीतियाँ लागू कर रही है। उन्होंने ये भी कह दिया कि दोनों पार्टियाँ अपने गठबंधन के धर्म को अच्छे से निभा रही हैं। परिणाम स्वरूप मंत्रिमंडल के विस्तार में जजपा को एक बार फिर से प्रतिनिधित्व मिला है और वहीं उन्होंने ये भी कहा कि विरोधी पार्टियों के पास सरकार ने सरकार के खिलाफ कोई भी मुद्दा नहीं है। वहीं चौटाला ने यह भी कह दिया कि विपक्षी पार्टियाँ प्रदेश सरकार के खिलाफ केवल भ्रामक प्रचार करने का काम कर रही हैं, लेकिन प्रदेश की जागरूक जनता विरोधियों के बहकावे में अब नहीं आने वाली है। उन्होंने कहा कि विरोधियों को भ्रम धीरे धीरे से दूर भी होता जा रहा है और ऐसे में उन्होंने कहा कि सरकार की नीतियों से हर वर्ग खुश भी है। तो दोस्तों, आप सभी खुद ही देख लीजिए, हरियाणा में अब किसी भी बुढ़ापा की, सॉरी, वहाँ किसी भी पात्र बुज़ुर्ग की पेंशन में कटौती अब नहीं की जाएगी। नए साल पे सभी को सबसे बड़ा तोहफा मिला।